दोस्तों आज मैं बात करूंगा एक ऐसे इंडिकेटर के बारे में जिसका मैं भरपूर फायदा उठाता हूं एंड मैं चाहूंगा कि आप भी इसका फायदा उठाएं। इसका नाम बड़ा सिंपल सा है, वीवैप। नाम से पता लगता है कि वॉल्यूम वेटेड एवरेज प्राइस की मैं बात कर रहा हूं। ये इंडिकेटर आप कहोगे ऐसा क्या है इसके अंदर और कैसे इसको यूज करते हैं। देखो मैक्सिमम लोगों को मैं कहता हूं अगर 90% लोग बोला जाए कि इसको यूज करना ढंग से नहीं जानते तो बिल्कुल करेक्ट बात होगी, और 10% लोग जो इसका यूज करना जानते हैं, मैं बोलना चाहूंगा कि वो लोग इसको कभी छोड़ेंगे ही नहीं। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात पता है क्या है, ये फ्री इंडिकेटर है, आपके हर प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल होता है, प्लस ये सच में वर्क करता है। मैं अप्रोक्स 4 से 5 साल होने वाले हैं इस इंडिकेटर को स्टार्टिंग से जब यूज किया था ना, तो मान के चलो शुरू के 2 साल भाइयों ये पूरा का पूरा इंडिकेटर मैंने गलत तरीके से यूज किया। मैंने इसके ऊपर एल्गो सिस्टम लाइक बहुत सारी चीजें इंप्लीमेंट की। कैसे, आइए समझाता हूँ और कैसे इसको यूज करते हैं ना, ये मैं कई बार बता भी चुका हूँ। काफी लोग कहेंगे बात पहले ही बताई हुई है। भाई देखो जो काम मैं ऑलरेडी कर रहा हूँ ना, देखो वही चीज तो बताऊंगा ना, कॉमन सी बात आती है। अब अगर मैं डेली डेली कहूँ आज ये वाला इंडिकेटर, कल ये वाला इंडिकेटर, परसों ये वाला इंडिकेटर, भाई हमसे ना हो पाएगा। सिंपल सी बात है। आपको ये चीज मैं पहले बोल देता हूँ, ये इंडिकेटर मैं इतने टाइम से यूज कर रहा हूँ तो मैं तो खुद चाहता हूँ कि मैं इसमें इसमें अच्छे से अच्छा बन पाऊं, एंड आप भी इसकी क्वालिटी को देखकर खुद ब खुद कहेंगे कि क्यों मैं इस इंडिकेटर को यूज करता हूं और किस लिए यूज होता है, वो जानकर आप और भी हैरान हो जाएंगे। कैसे, आइए समझाता हूं। देखिए नॉर्मली होता क्या है, हम लोग करते हैं स्विंग ट्रेड, ठीक, हम लोग करते हैं लाइक इंट्राडे, ठीक, काफी लोग क्या है जो है स्कैल्पिंग भी करते हैं, काफी लोग जो है पोजिशनल ट्रेड करते हैं। अब देखो जिनकी बात की जाए लाइक स्विंग ट्रेड वालों की बात की जाए तो ये इंडिकेटर वहां पे काम नहीं करता, ठीक। स्कैल्पिंग की बात करें वहां पे भी काम नहीं करता, पोजिशनल की बात करें तो वहां पे भी काम नहीं करता। बट ये काम पता है कहां पे करता है, ये केवल इतनी बात बताने के लिए है कि यहां पर भाई एंट्री कहां करनी है और भाई एग्जिट कहां पे करना है। ये एंट्री और एग्जिट को आइडेंटिफिकेशन कराने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स की लिस्ट में काउंट किया जाता है। और ये इंडिकेटर फिर कहता हूं ये फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, हर बंदा इसको यूज कर सकता है। बस बात वहां आ जाती है जब चीजें फ्री की होती है ना तो कोई उसको यूज नहीं करता। बट भाई मेरे साथ ऐसा नहीं है, अगर मुझे फ्री में कोई चीज मिल रही है देन डेफिनेटली मैं उसको यूज करना प्रेफर करूंगा। इंट्राडे की बात की जाए तो इंट्राडे में एंट्री एग्जिट कहां होगी ये बहुत ही अच्छे तरीके से आपको बता सकता है। सेम स्विंग ट्रेड की बात करें तो स्विंग ट्रेड अगर आप करना भी चाह रहे हो ना तो भी आपको अगर इस इंडिकेटर के बारे में पता है कि कैसे इसके ऊपर एंट्री की जाती है, कैसे एग्जिट किया जाता है। मैं फिर कहता हूं 90% लोग जो वीडियो देख रहे हैं ना उनमें से 90% लोगों को ये बात नहीं पता होगी कि इसको यूज कैसे करते हैं। ये चीज बहुत ज्यादा जरूरी हो जाती है क्योंकि आज तक जो हम बुक्स में देखते आ रहे हैं ना वो कॉन्सेप्ट अलग है, बट जब बात करते हैं रियल प्रैक्टिकल बातें करते हैं तो वहां पे कॉन्सेप्ट थोड़े से डिफरेंट हो ही जाते हैं। पोजिशनल ट्रेड में अगर आप ट्रेड लेना चाहते हो तो एंट्री कहां करें और एग्जिट कहां करें ना, ये डिसाइड ये इंडिकेटर करवाएगा। तो ये इंडिकेटर हर जगह पे यूज किया जाता है। इसको आप स्टॉक्स पे आइडेंटिफिकेशन करने के लिए यूज कर सकते हो, आप इसमें फ्यूचर में काम करने के लिए कर सकते हो, आप इसके ऑप्शंस में काम करने के लिए कर सकते हो, आप यहाँ पे करेंसी मार्केट के अंदर एंट्री एग्जिट करने की सही जगह आइडेंटिफिकेशन करने के लिए कर सकते हो। यहाँ पे आप कमोडिटी मार्केट में इसका भरपूर फायदा उठा सकते हो। अब बात आ जाती है यूज करें तो करें कैसे। देखिए इसके अंदर बहुत ही सिंपल चीजें, बहुत सिंपल मैथमेटिकल कैलकुलेशन यूज की गई है। नाम से जैसे पता लगता है वॉल्यूम वेटेड एवरेज प्राइस। अब बड़े प्लेयर जो होते हैं, लाइक मान लीजिए कोई बड़ा प्लेयर है, मान लीजिए लाइक बहुत बड़ा प्लेयर है जो कि लेके बैठा है 5 करोड़ रुपए, 10 करोड़ रुपए या 20 करोड़ रुपए। उसने बोला भाई मुझको ना एक पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर, ध्यान से समझना मैं समझाना क्या चाहता हूं, ये लॉजिक क्लियर हो गया ना तो आप इस इंडिकेटर को इसी तरीके से यूज करोगे। देखो मैं यूट्यूब पे देखता हूं कि आज ये वाले इंडिकेटर देखो भाई 90% चांस है कि यहाँ पे आप जीतोगे, 99% चांस है आप यहाँ पे जीतोगे। और मैं नोटिस करता हूं एक ही चैनल के ऊपर 10 तरीके के इंडिकेटर के ऊपर यही लिखा हुआ है, 99% चांस आप जीतोगे। ये चीजें मेरे बस की तो है नहीं, सिंपल सी बात है कि मैं नए नए इंडिकेटर को डेली डेली टेस्ट करूं, मैं करता भी नहीं हूं। मैं तो एक चीज को बार बार करने की कोशिश करता हूं और यही चीज मैं आपको बताता हूं। तो ये वीडियो वो लोग ध्यान से समझना जिसके कॉन्सेप्ट एक बार क्लियर हो गए, इस इंडिकेटर का यूज आप जरूर करोगे। अगर मान लीजिए ये इंसान है, इसको एक एंट्री करनी है, तो ये स्टॉक्स जब सेलेक्ट करेगा, सेलेक्ट करने के बाद में इसने बोला भाई मैंने सेलेक्ट किया कैसे, मैंने वन डे के टाइम फ्रेम पर चेक किया कि भाई 200 डेज MovingAverages के ऊपर कैंडल बन रखी है, तो मैंने मान के चला कि ये अप ट्रेंड है, अब मैं इस पर्टिकुलर स्टॉक में एंट्री करना चाहता हूं। अब एंट्री करने का लॉजिक क्या होगा? एंट्री कॉमन सी बात है, अगर आपको पता हो तो भाई जो पैसा कमाने की बातें करते हैं ना उनको ये बात पता होनी चाहिए कि छोटे-छोटे लाइक बूंद बूंद से घड़ा बढ़ता है ना, वही चीज यहाँ पे इंप्लीमेंट होती है। अब अगर उसको स्टॉक्स में एंटर करना है तो कैसे करेगा वो? बेसिकली सबसे पहली बात आती है कि मान लीजिए मैंने बड़े टाइम फ्रेम पर चेक किया, मैं 200 डेज MovingAverages यूज करता हूँ, सिंपल सी बात है। काफी लोग कहेंगे यहाँ पे बता रहे हो, भाई मैं तो बता चुका हूँ, हजार बार बता चुका हूँ, मैं बार बार यही करता हूँ, ठीक है। 200 डेज के ऊपर कैंडल बनी, ये लीजिए, मैंने बोला भाई अप साइड की मूवमेंट कंटिन्यू हुई। यहां पर मैं क्या कर सकता था, मैंने यहाँ पे लाइक नीचे की मैं पीई को सेल कर सकता था, है ना, यहाँ पे मैं इसके नीचे की पीई को बाय कर सकता था। प्लस मुझे स्टॉक्स अगर बाय करके चलने हैं, अप साइड मूवमेंट है तो मैं बाय करके चल सकता हूं। प्लस मैं चाहता हूं कि भाई जब मुझे ये बॉटम जोन पे मिले तब मैं पीई को सेल करूं, और जब मुझे ये हायर जोन पे मिले लाइक इंट्राडे पर्पस के लिए तब मैं पीई से एग्जिट कर जाऊं, ये भी मैं कर सकता हूं। प्लस मैं चाहूं तो इसके फ्यूचर में एंट्री कर सकता हूं। नॉर्मली आपको बताना चाहता हूं, यहां पर अगर ये 200 डेज के ऊपर गया, काफी लोग कहेंगे यहां पर आप सीई को भी बाय कर सकते हो, बट भाई मैं ऑप्शन बाइंग के सपोर्ट में नहीं हूं, क्योंकि मुझे ऑप्शन बाइंग से प्रॉफिट वॉफिट नहीं बनते हैं, मुझे आता भी नहीं है। कोई कहे कि भाई ऑप्शन बाइंग करके दिखाओ, मैं नहीं करता, क्योंकि मुझे ऑप्शन सेलिंग ज्यादा सेफ सिक्योर लगती है। अब यहाँ पे बात आती है, अब ये तो वन डे का टाइम फ्रेम है, ये पूरी कैंडल वन डे के टाइम फ्रेम पर बनी है, तो यहाँ कैसे आइडेंटिफाई करें कि बिल्कुल सही जगह पर मैंने एंटर किया है, ताकि जब ये ऊपर की तरफ मूवमेंट करे और ऊपर से वापस जब नीचे की तरफ आए तो यहाँ कैंडल बनने पर यहाँ कैसे आइडेंटिफाई करें कि मुझे एग्जिट कहाँ करनी है, और यहाँ कैसे आइडेंटिफाई करें मुझको एंट्री कहाँ करनी है। अब ये चीज समझने की बात आ जाती है, आइए समझा देता हूं। यहां पर ध्यान रखने की बात है, मान लो बड़ा प्लेयर है, वो 5 करोड़ रुपए लेके बैठा है कि भाई मुझे इतने नंबर ऑफ लॉट, मान लीजिए 1500 का एक लॉट है, Is equal to one lot, और मुझको भाई पंद्रह हज़ार शेयर खरीदने हैं तो मुझे दस लॉट खरीदने हैं मान लीजिए, तो दस लॉट खरीदने हैं तो कहाँ पे खरीदूंगा? तो यहाँ पे खरीदने का तरीका ये होगा, मान लीजिए वी वैप की बात करूँ तो वी वैप ना एक लाइन होती है, सिंपल लाइन होती है, कुछ इस तरीके से लाइन होती है। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि अगर आप वी वैप को यूज कर रहे हो तो टाइम फ्रेम जो होना चाहिए, टाइम फ्रेम होना चाहिए फाइव मिनट का, ठीक, जहां पे हम एंट्री करने जा रहे हैं। दूसरा लॉजिक ये होना चाहिए कि जब हम एंट्री करने की बात करें तो हमें ये चीज ध्यान रखनी है, जैसे कि हम लोग पहले पता है नॉर्मल क्या करते हैं कि जैसे ही मैं खुद करता था, मैं अपनी बात करूं स्टार्टिंग के टू ईयर तक मैं यही चीज करता रहा बेवकूफों की तरह, क्योंकि मुझे पता ही नहीं था। और पता कैसे लगा, मेरे जो लाइक दुबई में कुछ लाइक फ्रेंड बन चुके हैं अभी, ट्रेडर ही हैं वो लोग, क्रिप्टो वगैरह में काम करते हैं, तो जब वहां पे हमने साथ में काम किया पता लगा भाई वी वैप पे तो ऐसा एंटर होता है। लॉजिक ही नहीं पता था पीछे का बैक एंड का। क्या लॉजिक पता था कि भाई जैसे वी वैप के ऊपर कैंडल बनी तो यहाँ पे बाय कर लो, ठीक, वी वैप के नीचे कैंडल बनी तो यहाँ पे सेल कर लो। और ये कई बार हुआ है, आप मेरी स्टार्टिंग की वीडियो देखोगे ना, मैंने ये चीज बताई है क्योंकि मुझे खुद भी नहीं पता था और कोई भी पैदा होते सीख के नहीं आता, कॉमन सा कॉन्सेप्ट है। तो यहाँ पे होगा क्या, ये रॉन्ग है, इस तरीके से इस पर एंट्री एग्जिट नहीं की जाती, इस तरीके से मैं कभी भी सही जगह पर एंटर नहीं कर सकता। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे हमने देखा भाई ये वी वैप लाइन है, तो शर्त ये रखी जाती है कि अगर हम बाय साइड पर एंटर करना चाहते हैं, हमने देखा कि ट्रेंड ओवरऑल अप साइड पर है किसी पर्टिकुलर स्टॉक का, और मैं एंटर करना चाहता हूं मान लीजिए पंद्रह हजार शेयर्स में, तो पंद्रह हजार शेयर्स में एंटर करना है, तो मैं चाहता हूं कि मेरा जो एवरेज प्राइस निकल कर आए ना वो वी वैप लाइन के ऊपर, ये वी वैप लाइन है, इस लाइन के आसपास आके रुके। तो हमें क्या करना होता है, हमें वेट करना होता है। जब कैंडल बनी, मान लीजिए कैंडल नीचे की तरफ जा रही है, तो इसमें कंफर्मेशन के लिए ना हम MACD को भी यूज कर लेते हैं कि MACD फाइव मिनट पे क्रॉस ओवर करे उस कंडीशन में, और वो वी वैप के नीचे हो, तो यहाँ पर हम अपना बाय ट्रेड एक्टिवेट करते हैं। और बाय ट्रेड कैसे होगा, बाय किया, अब यहाँ से जब हमने एंटर किया तो भाई ऐसा तो होगा नहीं कि पंद्रह हजार शेयर के लिए तुरंत यहाँ पर इतने सेलर अवेलेबल होंगे। हम अगर बाय करना चाहते हैं, जरूरी थोड़ा ना यहाँ पे इतने सेलर हो, तो अगर क्वांटिटी हाई है, मान लीजिए और भी ज्यादा हाई है, तो उस कंडीशन में क्या होगा, जो यहाँ पे सेलर लोग खड़े होंगे ना, उनके ऑर्डर कटते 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 ऊपर आता रहेगा और एवरेज प्राइस पर आकर उस बड़े प्लेयर का जो एवरेज प्राइस है वो वी वैप पे आके रुक जाएगा। तो ये हुआ उसका करेक्ट एंट्री करने का तरीका। अदरवाइज क्या होता सोचो, अगर कैंडल ऑलरेडी यहां बन रही होती और वो कहता भाई मुझे डेढ़ लाख शेयर बाय करना है, तो यहाँ पे इतने सारे यहाँ पे सेलर तो अवेलेबल ना होते, तो ऊपर की तरफ जो लोग सेल करने के लिए बैठे थे ना यहाँ पे, ध्यान से समझना फिर कहूंगा, तो इनके ऑर्डर एग्जीक्यूट होते और उसका जो एवरेज प्राइस निकल के आता वो कुछ यहां जाकर आता। और ये चीज कोई भी बड़ा प्लेयर नहीं चाहता, क्योंकि उसको दिख रहा है कि रॉन्ग एंट्री बनी है। तो सही एंट्री करने के लिए कोशिश की जाती है कि प्राइस हमारा वी वैप के नीचे होना चाहिए और क्रॉसओवर अगर MACD का मिल जाए, ये कंफर्मेशन के लिए होता है, वरना वो नीचे होना चाहिए। एक लिमिट तक आप समझ जाते हो कितना नीचे होना चाहिए जब आप प्रैक्टिस करते हो। मान लीजिए कोई पांच सौ रुपए का शेयर है और अभी इसका प्राइस यहाँ पे 500 चल रहा है, तो कॉमन सी बात है पाँच सौ रुपए के शेयर के अंदर मूवमेंट जो होती है नॉर्मली नीचे की तरफ फाइव पॉइंट, ऊपर की तरफ फाइव पॉइंट हो सकती है। तो फाइव पॉइंट नीचे अगर वीवैप के मुझे मिल रहा है देन डेफिनेटली वन परसेंट के गैप के ऊपर मैं उसको कंटिन्यू कर लूंगा कि भाई ये मेरी बिल्कुल करेक्ट पोजीशन काउंट होगी, ठीक है। अगर कोई MACD को यूज नहीं करना चाहता तो वो वन परसेंट का रूल इंप्लीमेंट करते हुए यहाँ पे एंटर कर सकता है, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं आती, क्योंकि उसने ओवरऑल ट्रेंड अपसाइड देख लिया और उसको सही जगह पर एंटर मिल रहा है, उससे अच्छा उसके लिए और कुछ भी नहीं हो सकता है ना भाइयों। इसी तरीके से अब बात आ जाती है उसने बाय तो कर लिया, अब उसको सेल करना है, तो सेल करने का रूल क्या होगा? सेल करने का रूल इसका उल्टा होगा। जब उसको दिखेगा कि भाई अभी 200 डेज, मान लीजिए वन डे के टाइम फ्रेम के ऊपर बात की जा रही है, वन डे के टाइम फ्रेम के ऊपर 200 डेज कैंडल नीचे बनी, चलो जी नीचे बन गई, अब मैंने बोला ये तो डाउन साइड पे मूवमेंट काउंट होने वाली है, तो अब मैं अपनी पोजीशन को एग्जिट करना चाहता हूँ, जो मैंने शेयर बाय किया था ना एक लाख पचास हजार, चलो जी अब बाय करने के लिए क्या करना होगा, सॉरी सेल करने के लिए क्या होगा, क्योंकि बाय तो मैंने ऑलरेडी कर लिया, अब सेल करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे ध्यान रखना है कि सेल करने का रूल ये रहेगा जब कैंडल मेरी नीचे की तरफ आ जाए, कॉमन सी बात है, तब क्या होगा, अगर मैं सेल करूंगा यहाँ पे तो दिक्कत है। अब यहाँ पे मुझे एंटर करना है तो मैं क्या करना चाहूंगा, मैं देखूंगा कि वो वी वैप के जितना ज्यादा ऊपर मुझे मिले, जितना ज्यादा मीन्स पांच सौ रुपए का शेयर है मान लीजिए, तो फाइव पॉइंट ऊपर है अगर यहाँ वाले दिन, यहाँ वाले दिन जब वो यहाँ वाले, ये वन डे की टाइम फ्रेम है, तो यहाँ पर जब वो फाइव पॉइंट ऊपर है वी वैप के, तब आप क्या कर सकते हो, अपने सेल वाला ऑर्डर डाल सकते हो कि भाई मेरे एक लाख पचास हजार शेयर हैं, इनको मैं एग्जिट कर रहा हूँ, एग्जिट मतलब बाय किया था सेल कर रहा हूँ। तो यहाँ पे जितने भी नीचे की तरफ बायर होंगे, यहाँ पर जो नीचे की तरफ बायर होंगे उन बायर्स के ऑर्डर एग्जीक्यूट होंगे और आपका जो एवरेज प्राइस निकल कर आएगा वी वैप पे आएगा। तो ये हुआ बिल्कुल करेक्ट तरीका किसी भी स्टॉक के अंदर एंटर करने का या किसी भी स्टॉक से एग्जिट करने का। अब देखो काफी लोग कहेंगे भाई मेरे से लॉजिक क्लियर नहीं हुआ, मैं तो कहीं भी कर जाता हूँ। भाई तुम्हारी देखो अपनी पर्सनल चॉइस है, जिसको ये कॉन्सेप्ट पसंद आया हो, समझ में आया हो, तालियां, नहीं आया कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप अपनी स्ट्रैटेजी खुद यूज कर सकते हो। जब तक मुझे ये चीज नहीं पता थी तब तक मैं खुद क्या किया करता था, जैसे ही वी वैप के ऊपर फाइव मिनट के टाइम फ्रेम की बात की जा रही है एंट्री एग्जिट करने के लिए, और स्टॉक की मैं ट्रेंड खुद आइडेंटिफिकेशन करता हूं वन डे के टाइम फ्रेम पे 200 डेज MovingAverages, बात खत्म, इससे ज्यादा करने की कोई खास जरूरत है ही नहीं। शेयर मार्केट में जितना टाइम की रिक्वायरमेंट होती है हमको उतना देना चाहिए। जो ज्यादा टाइम दे रहा है जबरदस्ती कि मुझे तो भाई बीस घंटे हो जाता है मैं चार्ट ही रीड करता रहता हूं, भाई उसको कुछ नहीं होने वाला उसका। ये बात ध्यान रखना, जितने टाइम की जितनी चीज को जरूरत हो उतने टाइम उस चीज को देना चाहिए। वही चीज मैं आपको यहाँ पे कहने की बात कर रहा हूं। अगर कोई इंसान स्टॉक्स में एंटर कर रहा है, सिंपल यूज करो यार इसको, वन डे का time frame, 200 days MovingAverage, ऊपर गया तो मैं अप ट्रेंड मानूंगा, नीचे गया तो मैं डाउन ट्रेंड मानूंगा। जैसे ही 200 डेज के नीचे वन डे के टाइम फ्रेम कैंडल बने, चुपचाप अपना एग्जिट कर दो कि भाई अब मुझे इस स्टॉक में नहीं रुकना। जब मुझे वापस इसके अंदर 200 डेज के ऊपर दिखाई दे तब दोबारा एंटर कर जाओ। कौन मना कर रहा है, सोचने की बात है, बस माइंड सेट का गेम है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो यहाँ पे भी बैठे रहते हैं उनको वहां पे बड़ा लॉस देखने को मिल जाता है। यहाँ पर मैंने कई बार देखा है, यस बैंक हो गया, स्पाइस जेट था, बहुत सारे ऐसे सिस्टम लाइक कह सकते हो ऐसी चीजें थी जिन्होंने उनके पूरे के पूरे लाइक पोर्टफोलियो को ही खराब कर दिया। तो ये चीज़ आपको समझनी है। अब बात आती है, ये तो बात हो गई स्टॉक्स की, क्या ये चीज़ इंप्लीमेंट करके हम लोग बेसिकली नॉर्मल चीज़ों में भी काम कर सकते हैं? लाइक जैसे निफ्टी हो गया, लाइक यहाँ पे बैंक निफ्टी हो गया। देखो भाइयों, रूल अगर आप बनाते हो, अगर अपना रूल बनाया कि मुझे सुबह चार बजे उठना है, तो भाई वो रूल आपने खुद के लिए बनाया और उसका रिजल्ट आपको खुद पे ही मिलने वाला है। वही चीज़ यहाँ पे आती है। अगर आपने रूल बनाया कि भाई देखो वन डे के टाइम फ्रेम पर मैंने चूज किया, वन डे के टाइम फ्रेम पर कि भाई इसका ट्रेंड अगर अप है तो मैं केवल और केवल बाय वाली ट्रेड लेने वाला हूँ, कॉमन सी बात है। और जब मुझे लाइक यहाँ पे वी वैप के नीचे कैंडल मिलेगी, लाइक परसेंटेज के हिसाब से देख सकते हो, मान लीजिए निफ्टी बैंक निफ्टी बैंक निफ्टी की बात करें, लाइक अगर वो थर्टी थाउजेंड फोर्टी थाउजेंड चल रही है तो तीन सौ चार सौ पॉइंट नीचे अगर वी वैप के मिल रहा है तो आपने यहाँ पे बाय किया। वापस जब वो अप साइड पे आएगा यहाँ पे जाके आपने एग्जिट किया। सिंपल सी बात है। तो आपको ये बात पता लगी कि एंट्री करने का सही जोन ये था, एग्जिट करने का सही जोन ये था। इतनी सी बात ध्यान रखने की है। अगर ये चीज आप क्लियरली समझ जाते हो देन आप निफ्टी बैंक निफ्टी में भी काम कर सकते हो। इसी तरीके से क्या हम इसको करेंसी या Forex market में इंप्लीमेंट कर सकते हैं? जी आंसर है बहुत बड़े वाला यस। मैं स्पेशली इसको यूज करता हूं यूएसडी आईएनआर के अंदर। अगर मेरा लाइक प्राइस कुछ इस तरीके से चल रहा है तो मैं यहाँ पे यूएसडी आईएनआर के अंदर, जैसा आप लोग जानते ही हो कि भाई 83 का प्राइस चल रहा है, यहाँ पर मैक्सिमम मूवमेंट कितनी होती है दिन के 10 पैसे से लेकर 20 पैसे तक। तो मैं एक एवरेज मान लेता हूं कि भाई मुझे यहाँ पे अगर नीचे ये 5 पैसा नीचे मिल जाता है, लाइक यहाँ पे अगर 83 प्राइस है और मुझको यहाँ पे ये 82.9500 यहाँ पर मिल जाता है और ये मेरी कैंडल है यहाँ पे वी वैप के नीचे है, ठीक है, ये वी वैप है मेरा एंड यहाँ पर मुझे दिख रहा है और मुझे कंफर्मेशन MACD का भी मिल गया कि भाई यहाँ चलो बाय कर सकते हो। और मुझे ये पता है कि यूएसडी आईएनआर का ट्रेंड अप साइड पर है, तो अगर मैंने यहाँ पे ट्रेड ले ली, लेने के बाद में वापस जब ये ऊपर की तरफ आएगा वही 5 पैसा ऊपर, मान लीजिए 83.0500, तो इतने सी दूरी पर भी आने पर ना मुझे हाईएस्ट लाइक कह सकते हो प्रॉफिट देखने के लिए मिलने वाले हैं। अगर मैं पहले की बात करूं, मैं पहले क्या करता था, जैसे ही कैंडल यहाँ पे बनी तब मैं यहाँ पे एंटर करूंगा। इससे क्या हुआ, लाइक यहाँ पे क्या था, एंटर करूंगा तो एंट्री करने की जो जगह है वो बिल्कुल भी सही नहीं है। इस कारण मुझे जो मैक्सिमम गेन हो सकता था यहां से लेकर यहां तक का, ये मैक्सिमम गेन मिलता ही नहीं था, समझ रहे हो। अब ये चीज पता लगी कि गड़बड़ कहां पर थी, तब से ये चीजें सुधारी जा रही है। और कोई भी इंसान परफेक्ट नहीं होता, आप में से मैक्सिमम लोगों को शायद ये लॉजिक पता हो एंड कुछ को शायद ना पता हो, डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन वो कितना टाइम मार्केट के अंदर दे रहा है, उसी हिसाब से आप ये आइडेंटिफाई कर पाओगे कि ये चीज़ सच में वर्क करती है या नहीं करती है। और मैं फिर कहता हूँ, फ्री की चीज़ों का यूज़ करना सीखो यार। फ्री में जो चीज़ मिल रही है ऑलरेडी, जो फ्री में चीज़ अवेलेबल है मार्केट के अंदर, रूल्स ये बात ध्यान रखो, जो आप बनाओगे वही आपको फॉलो करना है। अगर मैंने खुद के लिए रूल बनाए हैं तो मैं खुद के लिए अगर फॉलो करूंगा देन डेफिनेटली मुझे वहाँ पे प्रॉफिट मिलेगा, वरना वहाँ पे प्रॉफिट नहीं मिलने वाला है। आई विश यहाँ तक की बात क्लियर हो गई होगी कैसे वीवैप इंडिकेटर को यूज करते हैं। और ये मल्टीपल जगह पे यूज किया जा सकता है, ऐसा नहीं है कि केवल और केवल स्टॉक्स में किया जा सकता हो, मल्टीपल जगह पर। इसका काम केवल क्या है, एंट्री और एग्जिट, ये बताना कि तुमने भाई जो एंट्री की है क्या वो सही जगह पर एंटर हुआ है या नहीं हुआ है। अब ये आप खुद डिसाइड करोगे। मैं कहता हूं वन मंथ, कम से कम वन मंथ ना आप इसके रिजल्ट को चेक करो कि भाई अगर मैं इसके बेस पर सही जगह पर एंट्री को सर्च करता। अब सोचो मान लीजिए प्राइस चल रहा है और प्राइस ऑलरेडी वीवैप के ऊपर खड़ा हुआ है, तो यहाँ पर कोई बेवकूफ़ी होगा जो यहाँ पे इसके अंदर एंट्री बनाने की कोशिश करेगा, क्योंकि वो ऑलरेडी हायर प्राइस पे खड़ा हुआ है मेरे भाई। अगर वो वीवैप के नीचे है तब एंटर करेगा तो लॉजिक बैठता है। तो वहां पर उसका क्या क्या बचेगा, एक तो टैक्सेस एंड चार्जेस बचेंगे, फालतू में जो वो रिस्क ले रहा है कि भाई यहाँ पे मैंने एंटर किया, पता लगा उसने स्टॉप लॉस लगाया था, उसका स्टॉप लॉस टच करके वो वापस ऊपर आ गया, पोपट कट जाता है, सबका कटता है, सबका कटता है, ये बात ध्यान रखना। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है कि मेरी एंट्री सही हुई है, कोई टेंशन की बात नहीं है। मुझे एग्जिट कहाँ करना है भाई, एग्जिट करने की जगह आई या नहीं आई ये भी आपको चेक करना है, समझ रहे हो। तो ये तरीका हुआ सही तरीके से एंट्री कैसे करते हैं, एग्जिट कैसे करते हैं, इस चीज को पता करने का। अगर किसी को ये लॉजिक समझ में आया हो तो नीचे क्या करना है, यस लिखना है कि यस क्लियर हुआ, ठीक। नीचे कमेंट करके बताना। बाकी किसी के माइंड में कोई क्वेश्चन है तो ये नंबर है nine eight three seven four eight two eight nine zero, second number है eight zero seven seven five two one zero four three. इनमें से किसी भी नंबर पे आप हाई करके मैसेज कर सकते हो, आपको कोई क्वेश्चन होगा तो आप पूछ सकते हो। दूसरी चीज़ आती है, आप चाहो तो वेबसाइट पे विजिट कर सकते हो, Explosive Trades dot in, इस वेबसाइट पे जाके आप कंटिन्यू कर सकते हो, ठीक है। जो भी चीज़ें आपके माइंड में होंगी वो इस पर्टिकुलर नंबर पे मैसेज करके आप पूछ सकते हो कि वीवैप का यूज़ करने का सही तरीका। अगर कहीं पे क्वेश्चन आता है, आई विश मैंने यार अपनी तरफ से क्लियर कर दिया होगा और बहुत ही बेसिक लैंग्वेज में किया होगा, मैक्सिमम लोग समझ गए होंगे। और हाँ, इसको आप फोन में भी यूज़ कर सकते हो, इसको लैपटॉप में भी यूज़ कर सकते हो, ये बात ध्यान रखना। और एंट्री एग्जिट करने वाला ये सबसे बेस्ट इंडिकेटर है जो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है। मुझे पता है कि फ्री ऑफ कॉस्ट में लोगों को चीज़ें पसंद नहीं आती, लोग यूज़ नहीं करेंगे, बट मेरा काम था जो मैं खुद यूज़ करता हूँ बताना, मैंने वो बता दिया आपको, बाकी आपकी श्रद्धा, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर सकते हो एंड नीचे कमेंट करके बता जरूर देना कि वीडियो का आंसर 41 प्लस 2 कितने होते हैं मेरे भाई, जरा यहाँ पे इस वाले नंबर में मैसेज करके तो बताओ, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर।